ब्राट तो यू बाइ अजिलिस डाइगनॉस्टिक्स मेंगाई की कहानी ने नया मोड ले लिया है उमीद जाहिद की जा रही थी बाजार में नमन लगाया जा रहा था कि इस बार मेंगाई बढ़ने की दर में कमी दिखाई पड़ेगी और अच्छे खासे कमी दिखाई पड़ रही है मेंगाई जिसको कंजूमर प्राइज इंडेक्स कहते हैं रीटेल इंफलेशन खुदरा मेंगाई की दर वो साड़े तीन परसेंट पे पहुँच गई जुलाई में जो पिछले पांच साल में पहली बार ये मौका आया है कि कंजूमर प्राइज इंडेक्स या रीटेल इंफलेशन रिजर्व बैंक ओफ इंडिया के चार परसेंट के टार्गेट से नीचे है टार्गेट चार परसेंट होता है उसकी रेंज चार प्लस माइनस दो यानिकि दो परसेंट से छे परसेंट के बीच में अगर मेंगाई बढ़ने की रफ़तार रेती है तो रिजर्व बैंक के लिए वो बरदाश्त की हद में है इस वक्त रिजर्व बेंक के लिए ये अच्छी ख़बर है क्योंकि महंगाई की दर चार परसंट से नीचे याने साड़े तीन परसंट पे पहुँची हुई है और ये जून में 5.08 परसंट थी और वज़े क्या थी जून और जुलाई दोनों में जो खाने पीने की चीजों के दाम हैं वो काफे बढ़े हुए थे हलांकि जुलाई में ये फिर फूड इंफलेशन भी कम होके 5.42 परसंट हुआ है और शहरों में गाउं में सब तरफ महंगाई की जो दर है वो कम होती हुए दिखाई दे रही है इसलिए ये जो जुलाई का अंकड़ा है हलांकि रिटेल इंफलेशन ब्रेट का ये 2023 में पिछले साल 7.44 परसंट था लगबग साड़े 7 परसंट जो कि 15 महीनों की नई हुचाई थी और इस वक्त जो पॉल होते हैं रोइटरस न्यूज एजनसी सर्वे करती है च्छते से कॉनमिस के बीच उन्होंने जो पॉल किया था उसमें कंसेंसस आंकड़ा आ रहा था कि 3.65 परसंट पर पहुंचेगी महंगाई की दर वो भी काफी नीचे था लेकिन ये साड़े तीन पर पहुंच गई है और अब अगर आप देखें तो ये काफी समय से इंफलेशन रिजर्ब बैंक की बरदास्ट की हद के अंदर है लेकिन ये बिलकुल 4 परसंट या उसके असपास बहुत लंबे समय तक नहीं रहा है और इसी लिए अब यहां ये उम्मीद बढ़ती है कि रिजर्ब बैंक अफ इंडिया अब इस आंकड़े को देखकर ब्याज दरें कम करने की तरफ बढ़ेगा जिसका वादा बहुत दिनों से हो रहा है जिसकी उमीद बहुत वक से हो रही है कि क्या रिजर्ब बैंक अब ब्याज दरेंग खटाएगा हलाएं कि यहां एक और चिंता की बात आई है सामने इसमें एक आंकड़ा आता है कोर इंफलेशन का और यह जो कोर इंफलेशन का आंकड़ा है यह पहली बार इधर काफी लंबे समय से अगर आप दिख का आंकड़ा सामने रख के देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यह पहुंच गया है कि सीपिया इंफलेशन तो कम होके 3.54 पे आया है लेकिन जब आप इसमें इसको इसका सिर्फ कोर का आंकड़ा देखते हैं तो यह 3.1 परसेंट पे था जहां से यह बढ़कर 3.4 परसें वाली जो हद है उसके नीचे है लेकिन यह 4% की हद कोर इंफलेशन के लिए नहीं है वो CPI के आंकड़े के लिए है कोर इंफलेशन बढ़ना लगबग 2 साल में पहली बार यह बढ़ा है लेकिन यह चिंता का कारण हो सकता है लेकिन कितनी बड़ी चिंता यह है इसको देखन इस बात के आसार हैं कि यह मुझूदा गवर्नर की यह आखरी पॉलिसी थी तो अब शायद काफे कुछ बदर चुका होगा जब तक अगली पॉलिसी आएगी लेकिन क्या उसके पहले भी रिज़र बैंक कदम उठा सकता है यह सवाल है बाजार में जिस तरह की आज शेर बा बाता साड़े तीन बज़े लेकिन कई बार यह कहते हैं कि जब जो अनुमान सामने आए जैसे ही यह जो एकॉनमिस का पॉल था अगर इसकी भी खबर वहाँ थी कि हाँ इस बार महिंगाई कम आने वाली है तो यह तोड़ा बाजार में उत्सा बढ़ाती है और इसकी वज़ इतने वाली जो मार्केटिंग जिसको हम लोग शॉपिंग कहते हैं तो शेर बाजार उमीद करता है कि ऐसे में बाकी बाजार में एक्टिविटी बढ़ेगी और अब क्योंकि फेस्टिव सीजन भी सामने है कुछी समय के बाद त्योहार शुरू हो जाएंगे और उस मौके बेखरीदारी होती है जिस पर एक तरह से साल भर का लिंदें टिका होता है तो उमीद दोनों तरफ से बहतर है ब्याजदरें कम होने की उमीद भी हो सकती है और शेर बाजार में बाहर फिर लोटने की भी उमीद हो सकती है तमाम तरह की चिंटाओं अशंकाओं के बीच जबाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत बूट इस प्रेमियम सब्स्क्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, बोल्ट और प्लाटिन, जिनके शुरुवात मात्र एक सो उनसर रुपे महिने से होती है इससे जुड़ना भी बेहदासान है, बिस्तक के यूट्यूब चैनल पर जाए, जॉइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें, बस बन गए आप हमारे प्रेमियम मेंबर झाल